दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर हम एक बार फिर उपस्थित हैं। दोस्तों ये वैकेंसी टाटा स्टील की है। अब वैसे ये पूरी तरह से हम ये तो नहीं कह सकते कि सरकारी है, लेकिन दोस्तों एक सरकारी कर्मचारी को जितने भी बेनिफिट मिलते हैं वो सभी बेनिफिट, वो सभी रूल, वो सभी रेगुलेशंस टाटा स्टील में एक कर्मचारी पर भी लागू होते हैं। यानी एक तरह से आप लाइफ टाइम के लिए एम्प्लॉय बनते हैं यहाँ पर भी, यानी परमानेंट बेसिस यहाँ पर ये बढ़ती है। दोस्तों यदि आप क्वालिफिकेशन कंप्लीट करते हैं तो ये फॉर्म अप्लाई ज़रूर करें, क्योंकि ये बहुत अच्छी वैकेंसी है, मैं आपको यही कहूँगा। दोस्तों ये वैकेंसी खड़गपुर जो बेरिंग डिवीज़न की कंपनी है टाटा स्टील की, उनके लिए वैकेंसी है और आईटीआई वालों के लिए है, लेकिन अप्रेंटिसशिप होना ज़रूरी है। दोस्तों कौन-कौन सी ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, कितनी पोस्ट है, सिलेक्शन की प्रोसेस क्या रहेगी, इन्हीं सब पर मैं बात करने वाला हूं। आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी तरह के अपडेट हम आपको इस चैनल पर उपलब्ध करवाते रहते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। सभी इंपॉर्टेंट जानकारी इस वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं। लास्ट तक इस वीडियो को आप ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं एक एक करके पूरी डिटेल के। देखिए सबसे पहले मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो दोस्तों रखी गई है वो है आपका अप्रेंटिसशिप। लेकिन दोस्तों अप्रेंटिसशिप भी दो तरह की होती है। आपने देखा होगा कि कुछ अप्रेंटिसशिप ऐसी होती है जिनमें एग्ज़ाम नहीं होते हैं, यानी एक वर्ष का ट्रेनिंग होने के बाद कोई रिटर्न एग्ज़ाम नहीं होता है और आपको एक सर्टिफिकेट दे दिया जाता है। लेकिन आप देखते हैं कि एक अप्रेंटिसशिप ऐसा होता है जिसमें AITT All India Trade Test के नाम से एक रिटर्न एग्ज़ाम होता है और उसमें भी आपको मार्क्स दिए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर वही क्वालिफिकेशन रखी गई है, All India Trade Test for apprenticeship pass, यानी अप्रेंटिसशिप पास होना चाहिए आपका AITT से, और वो भी NCVT से किया हुआ होना चाहिए। SCVT से अगर आपका अप्रेंटिसशिप है तो वो नहीं चलेगा। फिटर, मशीनिस्ट और इलेक्ट्रीशियन, इन तीन ट्रेड वाले कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों कुछ जानकारी इसमें कम है, इसलिए वीडियो को आप ज़रूर देखना। मैं सभी जानकारी आपके साथ पूरी तरह से साझा करूंगा। उम्मीद है कि आपके सारे जो क्वेश्चन है वो इस वीडियो में आपको उनका उत्तर मिल जाएगा। तो अब सुनिए ध्यान से, यानी जिनके दोस्तों अप्रेंटिसशिप किया हुआ है लेकिन एग्ज़ाम नहीं हुआ तो वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि इन्होंने यहाँ पर ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपसे मांगे हैं। यानी ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट का जब आपका अप्रेंटिसशिप का एग्ज़ाम हुआ, जनरल कैंडिडेट के 55% नंबर होने चाहिए। अब वो स्टूडेंट जिनका एग्ज़ाम ही नहीं हुआ तो देखिए वो क्या मार्क्स यहाँ पर क्वालिफाई कर पाएंगे या क्या मार्क्स शो करेंगे, इसलिए वो अप्लाई नहीं कर सकते। दूसरी बात, ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट से आपने अप्रेंटिसशिप किया लेकिन वो एनसीवीटी से नहीं है, तब भी ध्यान रखें आप अप्लाई यहाँ पर नहीं कर पाएंगे। दोस्तों मिनिमम और मैक्सिमम एज के बारे में मैं बात करूँ तो जनरल कैंडिडेट के लिए है 1 फरवरी 1991 से लेकर के 1 फरवरी 2003, इसके बीच में आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। यानी इसको अगर आप देखेंगे लगभग तो ये 18 से 28 वर्ष का एज बनेगा, तो इसमें आप अप्लाई कर पाएंगे। 18 से 30 वर्ष का लगभग एज बनेगा। और जो एस सी एस टी के कैंडिडेट है उनको 3 वर्ष की छूट है, यानी वो 88 से भी उनका अगर डेट ऑफ बर्थ है तो अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों रही बात पेमेंट की, तो एक वर्ष का आपका ट्रेनिंग होगा, एक वर्ष का। इस दौरान आपको नियत वेतन मिलेगा और कुछ भी नहीं मिलना, और वो वेतन है आपका दस हज़ार छः सौ चौबीस रुपये। ये आपको पहले एक वर्ष के लिए मिलेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि जैसे ही आपका ट्रेनिंग पूरा हो जाता है तो आपको assistant first O and M operation and maintenance में लगाया जाएगा। असिस्टेंट फर्स्ट की आपको पोस्ट दी जाएगी, जहां पर आपका ये बेसिक रहेगा दोस्तों आठ हज़ार दो सौ पचास, ग्यारह हज़ार सात सौ पचास, यानी ये आपका बेसिक रहता है जिसमें दो सौ पचास रुपये का इंक्रीमेंट हर साल लगता है। और भी इसमें बेस अदर अलाउंसेज जितने भी है वो सभी जुड़ते जाएंगे। और ये जो बेसिक है ना, ये सिक्स्थ ग्रेड पे के अनुसार थी, तो अब नया जब सेवन्थ ग्रेड पे आएगा है उसके अकॉर्डिंग जब करेंगे तो ये बेसिक आपका चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो पेमेंट आपकी अच्छी खासी कुल मिलाकर के यहाँ पर रहेगी। अब देखिए दोस्तों ट्रेनिंग की क्या लिखा है इन्होंने कि selected candidate will undergo one year of defined training programme. ये ठीक है, बाद की बात है, यानी जब आप सेलेक्ट हो जाओगे तो आपको किसी टाटा स्टील की कंपनी में एक वर्ष का ट्रेनिंग दिया जाएगा, उस दौरान आपको नियत वेतन मिलता रहेगा। साथियों सिलेक्शन प्रोसेस सबसे इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस की दो प्रोसेस और कुल मिलाकर तीन प्रोसेस आपको फॉलो करनी पड़ेगी। नंबर वन है रिटन एग्ज़ाम होगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। सेकंड है आपका इंटरव्यू और थर्ड है आपका मेडिकल।
हालांकि रिटन एग्ज़ाम यदि आप क्वालिफाई कर जाओगे तो इंटरव्यू और मेडिकल इतना बड़ी चीज़ नहीं होती, लेकिन दोस्तों टाटा स्टील में इंटरव्यू अपने आप में बहुत ज़्यादा रोल रखता है, क्योंकि वहाँ पर वो ये देखते हैं कि जो कैंडिडेट है उसका बिहेव कैसा है, उसका एटीट्यूड कैसा है। यानी वो अपने एम्प्लॉय को ये देखते हैं कि ये कंपनी के प्रति, मतलब एक तरह से मैं यही कहूँगा कि इंटरेस्ट कितना है, क्या वो कंपनी को अपना मानते हुए वर्क कर रहा है, इस तरीके की चीज़ें वो उसमें देखते हैं दोस्तों। ठीक है, और अगर कोई कैंडिडेट पहले से टाटा स्टील में वर्क कर रहा था लेकिन वो अब परमानेंट एम्प्लॉय के थ्रू इस पोस्ट पर आना चाहता है तो उसको एनओसी पेश करनी पड़ेगी। खैर वो बात की बात है, आप देख सकते हैं दोस्तों। इस पूरे pdf नोटिफिकेशन को आप ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके डाउनलोड करें। पूरा नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद ही आप इसे अप्लाई करें। ऑफिशियल वेबसाइट आपकी स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं, क्योंकि बहुत जल्दी ये एडवर्टीज़मेंट आपको मिल नहीं पाएगा, इसलिए मैं पूरी प्रोसेस बताता हूँ करना क्या है। सबसे पहले आपको टाटा स्टील वेबसाइट पर जाना है, टाटा स्टील डॉट कॉम। उसमें कैरियर पर क्लिक करना। कैरियर पर क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा वर्क विद अस। इस पर जब क्लिक करोगे तो ऑप्शन आएगा Tata steel India, Tata steel Asia, ऐसे करके तीन ऑप्शन मिलेंगे। वहाँ पर आपको टाटा स्टील इंडिया पर क्लिक करना है। फिर वहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ऑन गोइंग रिक्रूटमेंट, तो उस रिक्रूटमेंट पर आप क्लिक करना, आपको ऑप्शन मिल जाएगा। चार फरवरी से दोस्तों इसके ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई होने स्टार्ट हो चुके हैं। चौदह फरवरी इसकी लास्ट डेट रहेगी। ऑनलाइन एग्ज़ाम कब होगा इसकी आपको ईमेल आईडी के थ्रू मैसेज कर दिया जाएगा। अभी फ़िलहाल के लिए यहाँ पर कोई इसका टेंटेटिव डेट इन्होंने नहीं दिया है, यानी फॉर्म भरने की चौदह फरवरी लास्ट डेट है, तो आप अप्लाई ज़रूर करें। अब देखिए दोस्तों, एक तो इन्होंने रिटन एग्ज़ाम का सिलेबस मेंशन नहीं किया, यानी कितने क्वेश्चन आएंगे, कितना टाइम मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। दूसरा, यहाँ पर इन्होंने सीटें मेंशन नहीं की है, यानी टोटल पोस्ट कितनी है। तो कुल मिलाकर रिजल्ट ये है कि कंपनी नंबर ऑफ़ कैंडिडेट को मैक्सिमम लेती है, ये ध्यान रखें। पेपर पूरा टेक्निकल का ही होगा, वहाँ पर किसी तरह का नॉन टेक नहीं देते हैं वो, क्योंकि इनको पूरी तरह से टेक्निकल काम लेना होता है। इनका सिलेक्शन या नंबर ऑफ़ वैकेंसी जो है वो इंटरव्यू पर डिपेंड करती है। जितने कैंडिडेट इनके सूट हो जाते हैं, यानी इनको लगता है सूटेबल होते हैं, इनको लगता है कि यस ये काम कर सकता है, उन सभी कैंडिडेट को ये ले लेते हैं। इसलिए कभी नंबर ऑफ़ वैकेंसीज को पहले मेंशन नहीं करते हैं। बड़ी बात, ये कभी फॉर्म की कोई फीस नहीं लेते हैं, ये भी ध्यान रखें। फॉर्म भरते समय कोई किसी प्रकार की पेमेंट आपको नहीं करनी है टाटा स्टील में, ये ध्यान रखें। सबसे बड़ी बात है दोस्तों ये। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।